हर हर महादेव। हमारे ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स जो कि एक है, उसमें टू ट्रिलियंस गैलेक्सीज हैं। एक गैलेक्सी को पार करने के लिए अगर प्रकाश वर्ष यानी कि लाइट ईयर की गति से भी ट्रैवल किया जाए तो भी हमारी जो गैलेक्सी है मिल्की वे, उसके सेंटर में पहुँचने के लिए भी हमें पच्चीस हजार साल लग जाएँगे। तो इस तरह से एक गैलेक्सी नहीं, एक ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स है जिसमें सिर्फ एक ही है जो ऑब्जर्व किया जा सकता है, और उसमें टू ट्रिलियन गैलेक्सीज हैं, जिसमें से एक गैलेक्सी के सेंटर में पहुँचने के लिए पच्चीस हजार साल लगेंगे, वो भी प्रकाश वर्ष की गति से अगर आ, गति से अगर जाएँ तो। तो इमेजिन कीजिए, हमारे वेद पुराणों में चौदह भुवन का उल्लेख है। एक भुवन यानी एक यूनिवर्स, एक ब्रह्मांड, चौदह भुवन यानी कि चौदह ब्रह्मांड, जो साइंस अभी तक प्रूव नहीं कर पाई है। साइंस अभी तक एक ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स की बात करती है, मल्टीवर्सेस की बात करती है, लेकिन मल्टीवर्सेस की थियोरी कितनी आ, सच है, हमारे वेद पहले से बता चुके हैं कि चौदह भुवन है, यानी कि चौदह ब्रह्मांड की तो पुष्टि की है वेदों ने, पुराणों ने। अब साइंस देखते हैं कितना पुष्टि कर पाती है। इंटरेस्टिंग।